हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके लिए जीके के 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, वीडियो को लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको आने वाले सही वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद रियासतों के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? देखिए, जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ, अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। देखिए, स्वतंत्रता यानी कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो सभी रियासतें थीं उनको एकीकरण यानी कि मिलाने में जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने निभाई थी। देखिए, अगर हम बात करें कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। इन्हें ही भारत का बिस्मार्क और लोहे पुरुष भी कहा जाता है। और देखिए, आपने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का तो नाम सुना होगा, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की विश्व में सबसे ऊंची प्रतिमा है। कहाँ पर स्थित है? गुजरात में नर्मदा नदी पर एक टापू पर स्थित है। इसकी ऊंचाई है एक सौ बयासी मीटर। अगर बात करें फीट में कितनी है, तो फीट में है पाँच सौ सत्तानवे फीट। तो आपको फीट और मीटर दोनों याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो देखिए, इन्होंने अपना पहला प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में। तो इसका आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सारनाथ में। देखिए, इनके प्रथम उपदेश को ही धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। अगर हम बात करें इन्होंने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए थे, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन्होंने सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में। देखिए, अगर हम बात करें इनका जन्म, तो इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी में हुआ था, शाक्य कुल परिवार में। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, इनकी माता का नाम महामाया था और इनका जो पालन पोषण किया था वो प्रजापति गोमती ने किया था। तो आपको सभी पॉइंट याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो आप सभी को पता होगा जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थकर हुए हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है कि तेईसवें कौन थे, तो तेईसवें थे पार्श्वनाथ। तो इसका आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पार्श्वनाथ। बात करेंगे चौबीसवें और अंतिम कौन थे, तो महावीर स्वामी थे। बात करेंगे प्रथम कौन थे, तो प्रथम थे ऋषभ देव, जो कि जैन धर्म के संस्थापक भी थे। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अशोक ने। आपको याद रखना है, सांची का स्तूप का निर्माण कराया था अशोक ने। देखिए, सांची का स्तूप एक बौद्ध स्मारक है जो मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में स्थित है। तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देश में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित कौन करता है? तो वेरी इजी क्वेश्चन है ये। तो भारत देश में मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित की जाती है आरबीआई के द्वारा। तो इसका आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। बात करें आरबीआई की स्थापना की, तो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। मैं आपको कई बार पहले भी बता चुका हूँ। बात करें इसका मुख्यालय कहाँ पर है, यानी कि हेडक्वार्टर है मुंबई में। और देखिए इसके वर्तमान में इस समय जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इस समय इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक था। देखिए यहाँ पर लिखने में मिस्टेक हो गई है। तो नालंदा यूनिवर्सिटी का संस्थापक था कुमार गुप्त। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कुमार गुप्त। और देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जाता है कि नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किसने करवाया था? तो देखिए बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को जलवा दिया था, यानी कि इसे ध्वस्त करवा दिया था। तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अवंतिका। देखिए उज्जैन वर्तमान में भी मध्य प्रदेश का जिला है, इसका प्राचीन काल में नाम था अवंतिका। आप सभी को पता होगा उज्जैन में ही क्या लगता है, महाकुंभ मेला लगता है। और देखिए उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो देखिए अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जेम्स प्रिंसेप ने। आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? तो देखिए बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए अशोक ने दो व्यक्तियों को श्रीलंका भेजा था, उनका नाम है महेंद्र एवं संघमित्रा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, महेंद्र एवं संघमित्रा दोनों को। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गया था? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अशोक ने अपने अंतिम दिनों में किस धर्म को अपनाया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बौद्ध धर्म को अपनाया था। अब देखिए क्यों अपनाया था, क्योंकि देखिए मौर्य सम्राट अशोक और राजा अनंत पद्मनाभन के बीच एक कलिंग युद्ध हुआ था दो सौ बासठ ईसा पूर्व में। इस कलिंग युद्ध में अशोक तो जीत गया था, लेकिन इस युद्ध में हुई क्षति तथा नरसंहार से उसका मन युद्ध से उब चुका था। इसी शोक से उबरने के लिए वह बुद्ध के उपदेशों के करीब आता गया और अंत में उसने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। तो आपको याद रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था। इस क्वेश्चन में बताना है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कौन सा था। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा लोथल। आपको याद रखना है सिंधु घाटी की सभ्यता का महत्वपूर्ण जो बंदरगाह था लोथल था। वर्तमान में कहाँ पर है ये? गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया था?
तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा श्रवण बेल गोला में। यहाँ पर इसने अपना अंतिम समय बिताया था। और देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ही मौर्य वंश का संस्थापक था। इसने मौर्य वंश की स्थापना 322 ईसा पूर्व की थी। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जम्मू कश्मीर के संविधान में संशोधन कौन कर सकता है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए जम्मू कश्मीर का जो संविधान है उसमें संशोधन करने का अधिकार है राज्य विधानमंडल के पास। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा राज्य विधानमंडल, यानी कि जम्मू कश्मीर राज्य की जो विधानमंडल है वो ही इसमें संशोधन कर सकती है। आपको याद रखना है। यहाँ पर बात करें कि जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था, तो 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ था। और आप सभी को मालूम होगा भारत का कब हुआ था, तो भारत का हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो आपको दोनों याद रखने हैं। और देखिए मैं आपको बता दूं, जो भारतीय संविधान में अनुच्छेद 370 के अनुसार जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है, ये आप सभी को मालूम होगा। तो जो अनुच्छेद 370 है इसे भारतीय संविधान में संशोधन करके कभी भी हटाया जा सकता है, यानी कि अनुच्छेद 370 ये अस्थायी प्रावधान है, इसे कभी भी हटाया जा सकता है। तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुद्रा राक्षस के लेखक हैं। देखिए वेरी इजी क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में रिपीट होता रहता है ये, तो आप सभी को इसका आंसर पता भी होगा। तो मुद्रा राक्षस के लेखक हैं विशाख दत्त। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा विशाख दत्त। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितस्ता का युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पोरस और सिकंदर के बीच। आपको याद रखना है जो वितस्ता का युद्ध हुआ था झेलम नदी के किनारे पोरस तथा सिकंदर के बीच लड़ा गया था 326 ईसा पूर्व में। इस युद्ध में सिकंदर ने राजा पोरस को हरा दिया था। देखिए इस युद्ध को हाइड स्पीच का युद्ध भी कहा जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया था? तो देखिए संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था 22 जुलाई 1947 को। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 22 जुलाई 1947 को। अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था, तो पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा था, तो आपको याद रखना है। और देखिए यहाँ पर ये जो 24 जनवरी 1950 है, ये डेट भी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान को भी अपनाया गया था। तो आपको ये भी याद रखना है, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान अपनाया गया था और 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज अपनाया गया था। तो आपको दोनों याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा साहित्य के क्षेत्र में। देखिए साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाला ये सर्वोच्च पुरस्कार है, तो आपको याद रखना है। और बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 1965 में और ये प्रथम बार दिया गया था जी शंकर कुरूप को। तो आपको ये भी याद रखना है, अगर आपसे पूछा जाए कि ज्ञानपीठ पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था, तो जी शंकर कुरूप को दिया गया था। तो देखिए लास्ट बार 2018 का जो दिया गया है ये अमिताभ घोष को दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
इडुक्की बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखिए बांधों से संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जो इडुक्की बांध है ये केरल राज्य में पेरियार नदी पर बना है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पेरियार नदी पर स्थित है, केरल राज्य में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर की मुख्य स्मृति कहा जाता है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जो कंप्यूटर की मुख्य स्मृति यानी कि प्राइमरी मेमोरी होती है, क्या होती है? रैम होती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, रैम। अब रैम की पूरी फुल फॉर्म क्या होती है? रैंडम एक्सेस मेमोरी, आपको याद रखना है। देखिए रैम ये अस्थायी मेमोरी होती है। और यहाँ पर बात करें रोम की, तो रोम ये स्थायी मेमोरी होती है, इसकी पूरी फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी। तो आपको दोनों याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता यानी कि नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 25 जनवरी को। और यहाँ पर आप सभी को पता होगा 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है और 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लोकसभा के। देखिए जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद होती है ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद 75 के 3 के अनुसार आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा गोदावरी। देखिए गोदावरी नदी को ही दक्षिण की गंगा कहा जाता है। और देखिए इसकी जो लंबाई है 1465 किलोमीटर है। अगर हम बात करें कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी। गंगा नदी की लंबाई है 2525 किलोमीटर, आपको याद रखना है। और देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी होगी गोदावरी। तो ये भी आपको याद रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चितरंजन दास ने। देखिए मैं आपको बता दूं, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने 9 जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। देखिए चितरंजन दास स्वराज पार्टी के अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। तो आपको याद रखना है इसकी स्थापना कब की गई थी, 9 जनवरी 1923 को चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन सर्वप्रथम कहाँ गाया गया था? तो देखिए जो भारत का राष्ट्रीय गान है ये सर्वप्रथम गाया गया था कलकत्ता में। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कलकत्ता यानी कि कोलकाता में। आपको याद रखना है सन 1911 में। देखिए मैं आपको इसके बारे में बता दूं, यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो भारत का राष्ट्रीय गान है इसे संविधान सभा ने कब अपनाया था? तो आपको याद रखना है इसे भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रगान के रूप में अपनाया था 24 जनवरी उन्नीस सौ को। और देखिए ये पहली बार मैं आपको बता चुका हूँ कहाँ गाया गया था, 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो आज का क्वेश्चन है, मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है? तो आपको बताना है कि मानव शरीर का रक्त बैंक यानी कि ब्लड बैंक किसे कहा जाता है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो ये क्वेश्चन मैंने इससे पहले की वीडियो में कराया था, आप वहां से जाकर इसका आंसर देखकर हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और आपके लिए जरा सा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और उसके साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।